हेलो नमस्कार साथियो जैहिंद बंदे मात्रम दोस्तो बहुत ही ज़्यादा इन्पोर्टेंट सुचना है और ये आपको सुननी है दो मिनट दोस्तो मेरी आज तीन से चार यूट्यूबरों से बात हुई दिन में जब मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने सभी लोगों ने किसी एक ने नहीं सभी लोगों ने जिससे भी बात हुई जो इस मुद्दे को लेकर चल रहे हैं दोस्तों उन सभी ने एक ही बात कही कि सर हमने जैसे ही कोई information बाइरल की यानि जैसे ही कुछ बताया इतने बड़े बिस्वास घाती और नमक हराम इस में सामिल है और वो बहुत ही साधारण बच्चे साधारण UPSI aspirant बनके कमेंटों में वैठे हैं जो लोगों का brainwash कर रहे हैं जिनकी बज़े से उन कुछ लोगों की team में इतना power है कि उनकी बज़े से बच्चे कहीं पहुँच नहीं पा रहे हैं उनकी हिम्मत नहीं हो रही है कि वो घर से निकल कर कहीं पहुँचे यानि आंतरिक तोर पर वो आंदोलन को कमजोर करे दे रहे हैं दोस्तों सोचो उन लो पर कमेंट कर रहे हैं बस इसमें जिन्दगी निकल रही है सब को यह है कि मुझे खुश ख़बरी मिल जाए पर कमरे में बैटके ऐसा मुम्किन नहीं होता दोस्तों यह ऐसी लड़ाई है जो हो सकता है आपके जीवन में जब आपको अगर न्याय मिल जाए तो आप अपने जीवन में हर किसी को बताएंगे जब मेरी यूट्यूबरों से बात हुई तो उन्होंने कहा सर इतने बेश्वास घाती बीच में है कि कोई भी काम करने के लिए जा रहे जैसे किसी से मिलने जाना था आपको बताओं प्लान बनाया था किसी से मिलने का उनसे सपोर्ट लेने का लेकिन वहाँ वो टीम पहले ही पहुँच गई पूरा प्लान मटिया मैदान हो गया और उन्होंने साप मना कर दिया कि नई भाई हम कोई सपोर्ट नहीं करेंगे दोस्तो समझो इस चीज को ये जो लोग आम आदवी बनकर इस कमेंट में हैं मैंने ये चीज बात करने के बाद अपने पुराने वीडियो में गया उनके कमेंट सेक्शन में गया जो साथ ही इस पर видео बना रहे हैं इस scam पर उनके वीडियो पर गया उनके comment section में गया दोस्तो कुछ लोग बिलकुल common मिलें और वो दावा करते हैं वहां पर आपका brainwash कैसे किया जा रहे हैं वो दावा करते हैं वहां पर के मेरा ntpc में हो रका है मेरा SSC-GD में हो रखा है, मेरा CPO में हो रखा है, मेरा UPSI में हो रखा है तुम फेलो इसलिए तुमारी जल रही है भाई, मेहनत करो, मेहनत करके ही आपका number आएगा दोस्तो इस तरीके से लोगों का हौसला कमजोर कर दिया, तो इसलिए नुर्दोलन कमजोर कर रहा है क्योंकि बच्चे कही न कहीं यह सोच रहे हैं कि यह इसी अरे जब इतना ही पढ़ने से नंबर आ रहा होता जब इतना ही पेपर सरल है तो 128 नंबर जिस व्यक्ति के आ रहे हैं उस व्यक्ति का selection क्यों नहीं हो रहा है उस विप्ति के सारे नंबर नॉर्मलाईजेशन में कैसे कम हो गए जब पेपर सब के लिए इसरल है तो 128 बाला तो सलेक्ट होना चाहिए न नहीं है वो सलेक्ट 125 नंबर पर 155 पर कट अफ गई है वो सलेक्ट नहीं है क्या उसने मेनत नहीं करी, क्या उसके लिए ही paper सबसे easy हो गया, जो easy paper की द्वाई दे रहे हैं, दोस्तों इन लोगों को पहचानो और आपसे मेरी request है कि comment section में इनको जवाब दो, आप जवाब दो इनको comment section में, मैंने देखा है जब कोई बच्चा उनको comment section में जवाब देता है तो वो polite हो जाते हैं और कहते हैं भाई मेरा तो selection हो गया मुझे इसकी जरुवत नहीं है आपको है तो आप करो क्यों? क्योंकि वो सिर्फ हमारी level देख रहे हैं ये कितने level तक ले जा सकते हैं इसको brainwash करके आदे youth को उन्होंने घर में ही बैठा दिया है साथियो थोड़ा सा दिमाग लगा के common sense से सोचो कि अगर ये लोग इतने ही पढ़ने लिखने वाले होते अगर इनका इतने ही पेपरों में selection हुआ रखा होता तो क्या ये ये वीडियो देखके चलो मानलो मेरा वीडियो देख लिया या मानलो किसी और का देख लिया जिसने वीडियो बना रहा है ये सारे वीडियो देखते हैं सारे जितने भी वीडियो आ रहे हैं देखो इनकी planning ये team है ये सारे वीडियो देखते हैं और एक एक व्यक्ति के दो चार के मैं नाम बता देता हूँ आपको VYRLS, अंकित मिसरा, अंकित कुमार, एक कच्चू पुडिया करके कुछ है ये 4, 6 से 10, 20 लोगों की टीम है जिनके कमेंट आपको हर वीडियो पर मिलेंगे हर वीडियो पर, ना मानो, चेलेंज है, जाके कोई सा भी वीडियो खोलो, जो इस कैम के उपर बनाए और एक कमेंट नहीं, चलो एक बात मानलुक आपको पढ़ने का कोई सजेशन दे रहा है एक कमेंट करके छोड़ देगा न, इनके हर 10, 20 कमेंट के बाद एक कमेंट है और पूरे 200 से 200 कमेंट में 10 से 20 कमेंट इन ही लोगों के हैं सिर्फ moderate कमेंट, एक ही तरीके के कमेंट, आप इनको पहचानो, इनको वही counter कर लो डरो मत दोस्तो, आज साथ दो, आज तुम्हारे साथ की जरुवत है अगर लड़ना है, तो खुद के लिए लड़ना सीखो दोस्तो brainwashed मत हो चाओ, लोग तुमको रोकना चारे हैं और तुम उस सडियंतर को समझ नहीं पारे पढ़ाई करो, पढ़ाई की मना नहीं है, अगर आप बाहर नहीं जा रहे हैं आप पढ़ाई करो लेकिन at least आपको ये वर्क में दे रहा हूँ कि जबी भी ऐसे लोग हो तो इनके मनोबल को तोड़ो इनके खौफ भर गया है दिमाग में कि अगर कुछ हो गया तो हमारे जिंदगी बरबाद हो जाएगी और इनकी जिंदगी बरबाद होनी ही चाहिए क्योंकि इन्होंने बहुतों की जिंदगी बरबाद करने की पूरी प्लानिंग की है साथियों अपने हक के लिए लड़ो जैहिंद बंदे मातरम God bless you